एक मित्र का प्रश्न है, गुरुजी आप कहते हो वर्तमान काल के साथ लयबद्ध होने से आनंद और सत्य का अनुभव होता है, मगर मुझको जब भी वर्तमान का अनुभव होता है वहाँ तो दुख, तनाव, बोझिलता, आलस्य के सिवा और कुछ भी नहीं होता। तो ये कैसे संभव है वर्तमान काल के साथ जुड़ के सत्य या आनंद का अनुभव होना? तो अगर आपको ऐसा अनुभव होता है तो बात क्लियर है, आपको वर्तमान क्षण के साथ जुड़ने की कला आपने जानी नहीं, सीखी नहीं। आप वर्तमान के नाम पे या भूतकाल के बारे में सोचते हो या भविष्यकाल के बारे में सोचते हो। जैसे आप कहते हो मुझे दुख दर्द इत्यादि का अनुभव होता है, दुख दर्द चिंता इत्यादि का अनुभव जो आपको होता है वो कहाँ से होता है, कहाँ होता है? वो वो आपके शरीर पे होता है। और ये शरीर या मन ये क्या वर्तमान है, भूत है या भविष्य है, इसको देखना चाहिए। जब भी आपको सर, आपको शरीर का अनुभव होता है तब आप जान लेना कि आपको भूतकाल का अनुभव हो रहा होता है, है ना। जैसे आपको आपका शरीर अनुभव में आया, उसका बोझिलता, उसका दुख, उसका दर्द अनुभव में आया, तो ये आपको भूतकाल का अनुभव हो रहा है, वर्तमान का अनुभव नहीं हो रहा है। क्योंकि वर्तमान काल में या अभी इसी क्षण में जब आप रहते हो तब आपको शरीर अनुभव नहीं होता है। शरीर तो एक मान्यता है और मान्यता भूतकाल से आती है। जो आप कहते हो ये शरीर हूँ, इसका जो आपको फीलिंग होता है, इसको जाने क्या ये वर्तमान में अनुभव होता है या भूतकाल का अनुभव है। या आपने अपने को जो शरीर हूँ माना है, ये बात ये क्या वर्तमान में घटित हो रही है, ये मान्यता ये भूतकाल से आ रही है, इसको जानना है। आप बहुत लंबे समय से अपने को शरीर मानते आ रहे हो और जब भी आप अपने को मैं कहते हो तब आपको ये शरीर अनुभव में आता है। तो ये शरीर अभी इसी क्षण अनुभव में नहीं आ रहा, इसके एक लंबी प्रोसेस है। आप बहुत साल से मैं शरीर हूँ कह के आए हो, तो अभी आपको शरीर का अनुभव आएगा तो वो कल का ही अनुभव आएगा। जैसे एक बच्चा होता है एक डेढ़ साल का, उसको अभी पता नहीं होता कि वो शरीर है। जब उसको भूख लगती है या कुछ बीमार होता है तब वो मैं बीमार हो गया, मुझे भूख लग गई, इस तरह नहीं कहता। वो अपने को शर, अपने शरीर को दिखाता है। जैसे भूख लगी है तो उसको वो कहता है, पेट को दिखाता है और यहाँ भूख लगी है ये कहता है। तो मैं शरीर हूँ, ये जो भाव है ये जन्म सिद्ध नहीं आता है। ये बाद में सोसाइटी में जब हम जीते हैं, दूसरों के साथ जब हम जीते हैं, दूसरों के साथ जीने के कारण अपने को कुछ भिन्न सोचना आवश्यक पड़ता है व्यवहारिक कामकाज के लिए, और मानना पड़ता है अपने को कि मैं कुछ हूँ, कुछ अलग हूँ दूसरे से। तो मैं मैं कह के भीतर से हम अपने शरीर के, के साथ चिपक जाते हैं और कहते हैं कि मैं शरीर हूँ, और ये मान्यता लगातार बनती आती है और यही मान्यता हमारे जीवन में घेर लेती है। और जब भी हमको अपना शरीर अनुभव होता है तब वो अनुभव अभी का अनुभव नहीं होता है, वो विगत का अनुभव होता है। जैसे जब आप कहते हो इस क्षण में आप रहो, तो इस क्षण में रहने की जो आप चेष्टा करते हो, तो इसी क्षण में आपको क्या अनुभव आता है? आपका शरीर अनुभव आता है, शरीर की बोझिलता अनुभव आएगा, मन में चलते हुए विचारों और भावों के संवेदना आपको अनुभव में आएगा। मगर वो जो भी संवेदना है, भाव है, मन में चलते हुए विचार है, शरीर का भाव है, ये सब अभी इसी वक्त पैदा हुआ नहीं है। ये सब तो विगत में, भूतकाल में आपने जो बहुत समय से मानते आए हैं वो ही बात है, है ना? तो ये एक मान्यता होता है, और मान्यता जहाँ आएगा वहाँ वर्तमान नहीं होगा। मान्यता यानी भूतकाल या भविष्यकाल। सत्य और असत्य में क्या फर्क होता है? असत्य को मानना पड़ता है, मान के ही वो होता है। सत्य को मानना नहीं पड़ता, वो अपने आप होता है। जैसे मैं शरीर हूँ, ये असत्य है, अपने आप नहीं है आप शरीर। आपको मैं शरीर हूँ कहने के लिए बहुत साल तक इसका अभ्यास करना होगा, आपको लगातार शरीर के साथ तादात्म्य करना होगा, दोहराना होगा अपने को, मैं शरीर हूँ, मैं शरीर हूँ, मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, मैं ये आदमी हूँ, ये धर्म का हूँ, ये जात का हूँ, इस वर्ग का हूँ, इस लिंग का हूँ। तो इस तरह आपको लगातार दोहराना होगा। जब जितनी बार आप दोहराओगे उतना आप मैं बनोगे। मगर सत्य को दोहराना नहीं होगा। आप दोहराओ या मत दोहराओ, सत्य तो सत्य है। आप कुछ भी मत कहो, आप मैं शरीर हूँ भी मत कहो, मैं मन हूँ भी मत कहो, आप कुछ भी मान्यता मन में नहीं रखो तो भी आपका होना तो होगा। ऐसा नहीं होगा कि आपने मैं शरीर हूँ नहीं कहा इसलिए आप शरीर नहीं रहोगे या आप मर जाओगे, ऐसा तो नहीं होगा। बहुत सारे लोग होते हैं जिसका किसी एक्सीडेंट में मन एकदम से विनष्ट हो जाता है, मेमोरी लॉस हो जाते हैं, वो भूल जाते हैं कि वो को-, कौन है, कहाँ के है, उसका नाम क्या है, सभी कुछ भूल जाते हैं। फिर भी वो लोग तो होते हैं ना, वो लोग मर नहीं जाते।
तो अपने को मैं शरीर हूँ मानो, मैं विचार हूँ मानो या नहीं मानो, इससे सत्य को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सत्य तो जैसा है वैसा है। तो सत्य को मानना नहीं पड़ता, अपने आप होता है। असत्य को मानना पड़ता है, इसलिए जितनी बार असत्य को आप दोहराओगे असत्य उतना घना होता जाएगा। तो अभी आप मैं शरीर हूँ, मैं मन हूँ, इस भाव से घने हो गए हो। इसलिए जब भी आपको कोई कहता है कि आप वर्तमान क्षण के साथ रहो, निर्विचार होकर रहो, शांत होकर रहो, आप शांत होकर रह नहीं सकते, क्योंकि आपकी तो आदत है मैं शरीर हूँ कहने की, मैं मन हूँ कहने की। इसलिए जब भी मन में कुछ विचार आएंगे आप एकदम से प्रभावित हो जाएंगे, शरीर में कुछ भी दिक्कत आ जाएगी आप एकदम से प्रभावित हो जाएंगे। तो वर्तमान क्षण में जीने का क्या अर्थ है? वर्तमान क्षण क्षण में जीने का अर्थ है कि हम विचारों में नहीं जिएंगे, कल्पनाओं में नहीं जिएंगे, जैसा है उसमें जिएंगे। बहुत सिंपल सी बात है। जैसे वर्तमान क्षण होता है जहाँ पर खुला आकाश होता है, हवा चल रही होती है, सूरज उग रहा होता है, चिड़िया उड़ रही होती है, जानवर सक्रिय होते रहते हैं। तो इस क्षण में आपको कुछ करना करने की आवश्यकता नहीं होती है। आपको ये कहना आवश्यक नहीं होता है कि मैं शरीर हूँ, आपको ये कहने की आवश्यकता नहीं होती कि मैं मन हूँ। आप कुछ भी मत कहो तो भी तो आप होंगे। तो समझ लेना चाहिए कि वर्तमान क्षण के अनुभव में आपको दुख दर्द का अनुभव हो रहा है तो आप वर्तमान के साथ अभी जुड़ नहीं पाए। आप भूतकाल या भविष्यकाल के ही साथ जुड़े हो। शरीर के साथ जुड़ना माने भूतकाल के बारे में जुड़ना, क्योंकि मैं शरीर हूँ ये मान्यता भूतकाल में स्थापित की गई है, अभी स्थापित हमने नहीं कर रहा है। अभी हम ये नहीं कर रहे हैं कि मैं शरीर हूँ, ये तो पहले बचपन से ही ये मान्यता हमारे मन में बनती आई है। इसलिए अपने को शरीर की तरह महसूस करने का जो भाव आपको होगा वो भूतकाल का ही होगा, अभी का नहीं होगा। और इसमें रहस्यमय बात एक ये है, जब भी आप कहते हो मैं शरीर हूँ और वो जो अनुभव आपको आता है शरीर, वो शरीर ये वास्तविक शरीर नहीं होता है। वो शरीर आपका काल्पनिक शरीर होता है, मान्यताओं का शरीर होता है। ये हाथ पैर वाला, हड्डी मांस वाला ये जो शरीर होता है, ये शरीर का अनुभव आपको नहीं होता है। देखिए ना, आप आंख बंद करें या नहीं करें, जब भी आपको शरीर अनुभव आता है तो क्या अनुभव आता है? मान्यता अनुभव आता है कि खुद शरीर ही अनुभव आता है? हैं? शरीर ही अगर अनुभव आता है तो आपको पैर से सर तक हर एक चीज़ अनुभव में आनी चाहिए। आपका अंगुली भी अनुभव में आनी चाहिए, आपका भीतर का मांस, हड्डियाँ सब अनुभव में आनी चाहिए और बाहर का त्वचा, सभी जनन जननेंद्रिय, सभी अंग आपको अनुभव में आना चाहिए। मगर हमारा शरीर हमारे अनुभव में कैसा आता है हमको देखना चाहिए। जहाँ शरीर पे कुछ ब्लॉकेज है, जहाँ एनर्जी रुकी है, उसी शारीरिक अंग का हमको अनुभव होता है। जैसे हम शरीर कहने का अर्थ, जैसे आपके पीठ पे कुछ दर्द है तो पीठ आपको अनुभव में आएगा, मगर आप पीठ ही तो नहीं हो। अगर आप शरीर हो तो पूरे ही शरीर होना चाहिए, मगर आपको पीठ ही अनुभव में आ रहा होता है, या मन में चलते हुए विचार ही अनुभव में आते रहते हैं। मन में कुछ बुरा विचार चला या कुछ भाव आया, नेगेटिव भाव आया, तो वो आपको अनुभव होगा। मगर शरीर का अर्थ एक भाव ही तो नहीं होता है। शरीर का अर्थ तो सभी भाव जो भी शरीर से निकलते हैं वो सभी कुछ होना चाहिए, मगर आपको सभी कुछ तो अनुभव नहीं होता है, उसका कुछ हिस्सा अनुभव होता है। तो इसलिए भी एक मान्यता होती है, मैं शरीर हूँ, ये सत्य नहीं होता है। तो vartaman क्षण में जीने का अर्थ गहन है, ऐसा सस्ता नहीं है कि आप कहीं पर बैठ गए और आपने भविष्य और भूत के बारे में सोचना बंद कर दिया या उस पर ध्यान नहीं दिया और आप एकदम से vartaman के क्षण के साथ एक हो गए, ऐसा नहीं है। आप भूत और भविष्य काल के बारे में बाहर से तो बंद कर देंगे सोचने से, मगर भीतर से सोचना शुरू कर देंगे। भीतर से मैं शरीर हूँ सोचेंगे तो ये भी भूतकाल की ही बात हुई है ना, भूतकाल की बात है ना। मैं शरीर हूँ, शरीर का अनुभव जो आपको होता है भूतकाल का अनुभव है, अभी का अनुभव नहीं है। आपको अभी का अनुभव तो ऐसा होगा कि जैसे आपको लगेगा कि मैं हूँ ही नहीं, ना मैं शरीर हूँ, ना मैं मन हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैं आकाश जैसे शून्य हूँ और अनंत हूँ और विराट हूँ। और बाहर का जो आकाश है महान विराट वो, और मेरे भीतर जो आकाश है महान विराट वो एक ही है, वो मिल गया। आप फना हो गए, है ना, आप फन्ना हो गए, आपके भीतर कुछ भी नहीं बचा। तो ऐसा जब आपको अनुभव होगा तो ही असली vartaman का अनुभव है। तो vartaman क्षण को, क्षण में जीने के लिए आपको भूतकाल और भविष्य काल की चिंता, चिंता जो है, उसका चिंतन जो है उसको छोड़ देना चाहिए। और इसमें ये सब चीज़ें आएंगी, मैं शरीर हूँ कहना, मैं मन हूँ कहना, मैं दुख हूँ कहना, मुझे दुख हो गया कहना, दर्द हो गया कहना, ये सब भूतकाल की बात है, है ना। जैसे आप कहते हो मुझे दुख हो गया, तो वो दुख अभी हो नहीं सकता, है ना। दुख है भूतकाल की मेमोरी। आप दुखी कैसे होते हो? या आप पहले घटी हुई किसी दुखद घटना के बारे में सोच के दुखी होते हो, या पहले आपके शरीर में उत्पन्न हुई किसी भाव या वृत्ति के मेमोरी के कारण आप दुखी होते हो?
मगर किसी भूत और भविष्य के बारे में आप सोचते नहीं तो आप दुखी हो नहीं सकते, क्योंकि इस वक्त तो आप आकाश जैसे खुले हो जाएंगे ना। तो आकाश जैसे खुले हो जाएंगे, विराट हो जाएंगे, तो आपका कैसा दुख हो सकता है। और दुख होने के लिए आपके पास कुछ है ही नहीं, आपके पास शरीर भी नहीं होगा। तो अशरीरी अनुभव आपको जब होगा तभी आप वर्तमान के क्षण के साथ जुड़ पाएंगे। तो इससे पहले कि आप वर्तमान के क्षण के साथ जुड़ जाओ, आपको ये कला सीखनी होगी अपने को हर भूतकाल की मेमोरी से बाहर लाने है ना। मैं शरीर हूँ, मैं मन हूँ, मैं विचार हूँ, दुख है अनुभव, ये जो भी अनुभव हैं ये भूतकाल के ही अनुभव होते हैं। वर्तमान काल का तो अनुभव नहीं होता है, वर्तमान काल का तो दर्शन होता है। दर्शन होना और अनुभव होना फर्क बात है। अनुभव होता है भूतकाल का, दर्शन होता है वर्तमान काल का। जैसे आपको किसी ने गाली दिया, आपने उसको याद किया और आप दुखी हो गए, तो वो है अनुभव। वो अनुभव होने के लिए कोई ना कोई सहारा चाहिए, भूतकाल का सहारा चाहिए। तो आपको समझना होगा कि पहले दो चार साल पहले जब किसी ने आपको गाली दिया था तो उसको समझना होगा, तो ही वो अनुभव आपको होगा। मगर दर्शन होने के लिए भूतकाल का कोई भी क्षण आवश्यक नहीं होगा। दर्शन तो अभी इसी वक्त का ही होता है। चाहे आप किसी फूल को देखकर प्रसन्न हो जाओ, चाहे खुले आकाश को देखकर आप प्रसन्न हो जाओ, चाहे हरियाली को देख के आप प्रसन्न हो जाओ, चाहे प्रेम का अनुभव करो आप, वो अनुभव को प्राप्त करने के लिए आपको भूतकाल में जाना आवश्यक नहीं होगा। आप जहाँ हो वहीं पर ये अनुभव आपको होगा, ये नगद अनुभव होगा। तो दर्शन नगद अनुभव होता है, अनुभव भूतकाल का अनुभव होता है। तो दर्शन करना है, दर्शन करने के लिए आपको आप जैसे हो उसके साथ जुड़ना है। आप कैसे हो, आपका स्वभाव क्या है, आपका स्वभाव क्या शरीर है, क्या आपका स्वभाव मन है, या शरीर और मन एक मान्यता है या भूतकाल है, इसको जान लेना चाहिए। तो आप कौन हो, आपका स्वभाव क्या है, तो उसके साथ आप जुड़ना है। जब आप अपने स्वभाव पर जुड़ोगे तो आप अस्तित्व के स्वभाव से भी जुड़ जाओगे। जैसे आपके भीतर का जो स्वभाव है वो आकाश जैसा है, शून्य है। तो जब आप शून्य हो जाएंगे, भीतर से ना कुछ हो जाएंगे, अचानक ही जो बाहर का फैला हुआ आकाश है उसके साथ आपका मिलन हो जाएगा।
ये अनुभव दर्शन होगा, ये अनुभव अनुभव नहीं होगा, है। इसको प्राप्त करने के लिए भूतकाल में आपको जाना नहीं होगा, भूतकाल की किसी मान्यताओं को दोहराना नहीं होगा। अभी इसी वक्त कुछ ना समझ के अपने आप ही ये प्रकट हो जाएगा। तो सीधे ही हम वर्तमान के साथ एक हो नहीं सकते, उससे पहले हमको अपने को भुलाने की कला सीखना होगा, भूतकाल को भुलाने की कला सीखना होगा। और भूतकाल में ये सभी चीज़ें आएंगे, आपका शरीर, आपका मन, आपका विचार, आपका नाम, आपका पद, जो भी आप हो, जो भी आपका समग्र जीवन है, वो सब भूतकाल है। वो सभी कुछ मिटना होगा तो ही आप वर्तमान काल के साथ जुड़ पाओगे। तो इसलिए पहले आप कुछ ध्यान का प्रयास करें, कुछ निर्विचार होने की, कुछ अपने को दृश्य जगत से अलग करने की विधि आप सीखें। आप दृश्य नहीं हो, आप दृष्टा हो, तो दृष्टा की तरह रहने की कला आपको सीखनी होगी, तो ही आप वर्तमान काल के साथ जुड़ पाएंगे। साक्षी की तरह रहना होगा आपको, तो ही आप देख पाएंगे अभी इसी क्षण क्या-क्या सौंदर्य प्रकट हो रहा है। मगर दर्शक की तरह आप रहते हो, शरीर की तरह आप रहते हो, तो आप इसका दर्शन कभी कर नहीं पाएंगे। तो मित्रों, इस तरह के साक्षी का अनुभव प्राप्त करने के लिए अपने मन, अपने विचार और शरीर के तादात्म्यता से दूर रहने का कुछ प्राइवेट गाइडेड मेडिटेशन मुझसे आप सीखना चाहते हो तो उसके लिए आप chat कर सकते हो। उसका नंबर और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।